चिराग मिमाना लगी तोड़ में जेडियूई नहीं बीजेपी की साजिश बोले इतना कुछ हो रहा है भाजपा अंजान कैसे होगी नमस्कार बोलता हिंदुस्तान में आपका एक बार फिर से स्वागत है बिहार की लोक जन्शक्ती पार्टी की कमान संभालने को लेकर दिल्ली में लोजपा की दास्ट्री और कार्यकारणी की बैठक के जरिये शक्ति प्रदर्शन किया है चिराग पासवान पहले से ही लोक जन्शक्ती पार्टी में तूट के लिए मोख्यमंतरी निधीश कुमार को जिम्मेदार ठहराते आये चिराग पासवान का कहना है कि जब वा बीमार चल रहे थे तो उनकी पीठ के पीछ है लोजप्पा में या सियासी गड़नाकरम घटा है जिसके बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं थी मेडिया से बाचीत के दोरान चिराग पासवान ने कहा है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीदीश कुमार ने उनकी पार्टी में तोड़ फोड़ करवाई है शिराख पासवान का कहना है कि फरवरी 2005 से ही नितीश कुमार लोग जिलशक्ती पार्टी को तोड़ने की कोशिस कर रहे हैं जब हमारी पार्टी के 27 विधायक चुने गए थे नितीश कुमार ने पासवान और जाट समुदाय को अलग धलग करने के मकसद से साल 2006 में महा दलितों का एक नया वर्ग गठित किया था ताकि वह दलित वोट बैंक को अपने पाले में ले सके और खुद को दलित ही तैसी दर्शा सके इस बात को सभी है जानते हैं कि उनोंने जदियू में मौझूद दलित नेताओं के साथ किस तरह का बारताओं किया है यहां तक कि उनोंने जीतन राम मांजी को सत्ता से ही बेदखल कर दिया था एक बड़ा खुलासा करते हुए चिराक पासवान ने बताया है कि उनके ही परिवार के कुछ लोग नितीश कुमार के मुखबिर थे नितीश कुमार उन्हें मेरे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे थे चिराग पासवान ने भाजपा के साथ भविस में लोजपा की राजनातिक संबंधों पर कहा है कि बीते हफ़ते उनकी पार्टी में जो भी सियासी घटनाएं घटी हैं उसके बारे में भाजपा के सीर्ष नेतरत को नहीं पता या विश्वास करना थोड़ा मुश्किल जरूर होगा फिल्हाल इस खबर में इतना ही आप बने रहें बोलता हिंदुस्तान के साथ फॉर मूर सब्सक्राइब नाउ